बूम बूम बुमराह, उसने बता दिया कि दुनिया के बॉलर एक तरफ, बूम बूम बुमराह एक तरफ, और उसके पीछे कप्तानी आप देखें कितनी ज़बरदस्त कप्तानी करी कि तीन तीन ओवर के स्पेल कराए।
तो भाई हम समझे थे कि बांग्लादेश की टीम जो है वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ी हो चुकी है, पाकिस्तान को वन साइडेड वाइट वॉश कर दिया उनके होम ग्राउंड पर, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि पा-, बांग्लादेश की टीम तगड़ी नहीं हुई, पाकिस्तान की टीम नल्ली है। <laughs> ये तो भाई यहाँ पर ये 11 बंदे मिलके सिर्फ ashwin के ही रन नहीं बना पा रहे। <laughs> गजब बेइज्जती है भाई। <laughs>
तो हेलो भाई साहब, ये तो खत्म, शुरू होते ही खत्म हो गया। ये क्या हो रहा है भाई साहब? पाकिस्तान ने लगता है ज्यादा एक्साइटेड कर दिया था बांग्लादेशी प्लेयर्स को, बांग्लादेशी मीडिया को, बांग्लादेशी क्रिकेट को। यहाँ तो कोई मुकाबला ही नहीं दिख रहा, मतलब यहाँ तो फुल ऑन लोड होने वाला है। इंडिया
भाई अब पाकिस्तान जिसको सपोर्ट करता है उसकी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। <laughs> चाइना इनकी वजह से हारा इंडिया से, साउथ अफ्रीका इनकी वजह से हारा अफगानिस्तान से, अब बांग्लादेश को इन लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया भाई। <laughs>
कर रही हैं तो लोग बोल रहे हैं यार ये क्या हो रहा है, मतलब इनके जो पेसर को देख लो वो नहीं खड़ा होने दे रहे, इनके स्पिनर्स को देख लो वो नहीं खड़ा होने दे रहे। इट्स अ टेस्टामेंट, ये एक इलस्ट्रेशन है एक बेहतरीन टेस्ट टीम की।
इसको हो क्या गया है, ये बांग्लादेश तो एक ही दिन में रेत की दीवार साबित हो गया है। इस बांग्लादेश के बारे में हमने बोला फाइट करेंगे, कुछ ये करेंगे, कुछ वो करेंगे, बस सिर्फ पहले स्पेल।
यार जब इस तरह की क्लास हो ना, जब इस तरह के बॉलर्स आपके पास मौजूद हो, जब आकाशदीप जैसा आपके पास एक यंगस्टर मौजूद हो, जो कि it's too early to से, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मोहम्मद शमी की किताब से सीख कर आया है कि किस तरह सिंपल क्रिकेट खेलनी है, simple wrist lock and load करनी है, सिंपल सी सीम पोजीशन के ऊपर, अ, के ऊपर तवज्जो देनी है।
के साथ कहना यही होती है, अगर पाकिस्तान की टीम, जिस तरह आपको याद है 26 के ऊपर 6 आउट थे किसके, बांग्लादेश के, और हमने 300 प्लस स्कोर करवा दिया था, 300 प्लस स्कोर हो गया था, लेकिन क्योंकि ये भारत की बॉलिंग थी, भारत की बॉलिंग लाइनअप थी, इन्होंने, इन्होंने जलवा करके दिखाया और शानदार किस्म का जलवा करके दिखाया कि 149 के ऊपर बांग्लादेश को ऑल आउट करके रख दिया है, खलास करके रख दिया है।
बट ये था कि जो टीम ऑस्ट्रेलिया को नहीं टिकने दे रही, जो टीम इंग्लैंड को नहीं टिकने दे रही, वो बांग्लादेश को कैसे टिकने देगी। बांग्लादेश के पास एक चांस था जो उन्होंने गवाया, और उसके बाद इंडिया तो उनको कभी खड़े नहीं होने देगा। वो तो एक साफ बात है ना कि इंडिया को आपने एक बार खड़े होने दे दिया तो वो आपको टिकने नहीं देगा। इस
जो आपसे एक बात कही थी, ये जो पार्टनरशिप आ गई है बीच में ashwin और jadeja के, तो इसके वजन के नीचे बांग्लादेश दब जाएगा और दब चुका है और वहां से वो निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा।
आ जाता हूँ जी 149 पे बांग्लादेश की पूरी टीम आउट हुई और एज यूजुअल जो पाकिस्तान में उनका टॉप ऑर्डर फ्लॉप जा रहा था, आज भी वही हुआ। और जो पाकिस्तान के हीरो, पाकिस्तान में जिन्होंने परफॉर्मेंस दी थी, मुशफ़िकुर रहीम, मेहदी, लिटन दास, वो भी, अ, इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर सके। मेहदी नॉट आउट गया, लेकिन जी बूम बूम बुमराह, उसने बता दिया कि दुनिया के बॉलर एक तरफ, बूम बूम बुमराह एक तरफ, और उसके पीछे कप्तानी आप देखें कितनी ज़बरदस्त कप्तानी करी कि तीन तीन ओवर के स्पेल कराए। ये बात मैं कहता था कि ये मिस्टेक करी थी पाकिस्तान के कप्तान ने। यहाँ पे गर्मी उधर भी है, 42 डिग्री है, फील्स लाइक यहाँ पे भी इतनी थी, लेकिन हर चीज़ का बोलते हो ना, टेस्ट मैच में हर चीज़ का टेस्ट होता है, वो टेस्ट अनफॉर्चुनेटली हम लोग, हम लोग फेल हुए। बांग्लादेश ने हमें आउट क्लास करा था और बिल्कुल अपोजिट जब वो वर्ल्ड बेस्ट टीम के अगेंस्ट खेले तो वर्ल्ड बेस्ट टीम ने 6 आउट होने के बाद 376 करे, उसके बाद उनके बॉलर्स ने कितनी ज़बरदस्त बॉलिंग करी। आप ये देखें, बुमराह का भी पंजा लग सकता था ना, रोहित ने सिराज को बॉल दिया, सिराज ने उसी में अपनी दूसरी विकेट ले ली। टीम की ज़रूरत क्या है वो देखते हैं, इंडिविजुअल्स नहीं देखे जाते। मुल्क फर्स्ट, जो अभी विराट कोहली और गौतम गंभीर का जो इंटरव्यू बहुत मशहूर हो रहा है, उसमें यही बोला कंट्री फर्स्ट। तो रोहित ने बताया कंट्री फर्स्ट, इसलिए रोहित ने बोला था जो डोमेस्टिक खेलेगा वो इंडियन टीम में आएगा। मेरा ख्याल है फॉलो ऑन नहीं कराना चाहिए, लेट्स सी कि अभी क्या होता है। लेकिन जी बहुत ही बढ़िया बॉलिंग करी सिराज ने भी, आकाश ने जो दो डंडे उड़ाए ना, आहा, ऐसा लगता है वो स्किटी बॉलर है ना कि पेस नहीं होगी, लेकिन वो उसका जो मूवमेंट है, जो सीम है, स्विंग नहीं है उसके पास, सीम है। राइट हैंडर को वो आउट स्विंगर करता है, आउट स्विंग करता है, लेकिन अमूमन 90% वो बॉलर सीम बॉलर है। और सिराज का सबको पता है, जडेजा ने दो आउट करे, रिवर्स स्वीप पे भी आउट करा आज तो। लेकिन देख के ये मजा आ रहा था कि पता चल रहा था कि क्रिकेट इंडिया अच्छी खेल रहा है। मुझे ऐसा फील हो रहा था जिस तरह छह आउट हुए थे, शायद बॉलर भी उस फॉर्म में ना हो, लेकिन जी जो बुमराह ने पहले ओवर में ओवर द विकेट बॉल करके एंगल बनाया और फिर जैसे राउंड द विकेट आया पहली बॉल में डंडा। तो ये बोलते हैं कि form is temporarily, class is permanent, यही होता
दोस्तों बड़ी और छोटी टीम में फ़र्क पता क्या है? बड़ी टीम पर अगर आप थोड़ा सा दबाव डालेंगे, आप लटखड़ा दें उनको, मगर वो संभल जाएंगे और दोबारा जब अपने कदमों पर खड़े होंगे तो फिर आपकी बारी नहीं आने देंगे। आप इंडिया की एग्जाम्पल देख लीजिए, आप बांग्लादेश ने अच्छी बॉलिंग की पहले स्पेल के अंदर, अगर हम पहले दिन की बात करें 34 पर उन्होंने 3 आउट कर लिए थे, उसके बाद 146 पर 6 आउट थे, मगर उसके बाद आई डोंट थिंक सो कि आउट ऑफ सिलेबस आए ashwin, बट ashwin ने अच्छी इनिंग खेली, jadeja ने अच्छी इनिंग खेली, मगर दूसरे दिन का आगाज बेहतर कर लिया बांग्लादेश ने, ज़्यादा लंबा स्कोर नहीं जाने दिया। फिर क्या हुआ, जब इंडिया की बारी आई, बुमराह ने पहले ही ओवर में विकेट निकाली, फिर नौवें ओवर के अंदर आकाश दीपक ने लगातार 2 विकेट्स ली। 13 ओवर्स के अंदर महज 13 ओवर में बांग्लादेश की आधी टीम घर पहुंच चुकी थी। 5 बल्लेबाज, शादमान भी आउट हो चुके थे, मोमिनुल हक भी हो चुके थे, शांतो भी हो चुके थे, मुशफिक रहीम भी हो चुके थे और जाकिर भी हो चुके थे। ये मतलब ये वो बल्लेबाज हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ ठीक ठाक खेलते रहे हैं। खासकर मुशफिक रहीम ने लंबी बारियां लगाई हैं पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तान के लिए तो वो मतलब दीवार साबित हुए कि इनको आउट कैसे करना है। अच्छे बल्लेबाज हैं, इंडिया के खिलाफ भी उनका रिकॉर्ड बुरा नहीं है, मगर जब बारी आएगी, मतलब अब इंडिया की बॉलिंग, आप यही बॉलर्स को शायद वो पहले भी खेल चुके होंगे, बट मुझे लगता है कि अब इंडिया की बॉलिंग बॉलर वही है, मगर एक नया रूप बन चुका हुआ है इनका। आप सोचिए अभी इसमें मोहम्मद शमी नहीं है जो कि उनके टेस्ट के स्पेशलिस्ट हैं, मतलब टेस्ट के अंदर खास नाम है उनका, वो नहीं है। आकाश दीपक आए हैं 32, उन्होंने फर्स्ट क्लास मैचेस खेले हुए हैं, एक मैच पहले वो खेल चुके हैं इंटरनेशनल, मगर अच्छी बॉलिंग की उन्होंने और असल में तोड़ा उन्होंने नौवें ओवर में जब लगातार 2 आउट किए और बुमराह ने फर्स्ट ओवर के अंदर उनको ब्रेक थ्रू दे दिया। और खास बात ये दोस्तों, जब ऊपर से आपको विकेट्स मिल जाएं और नीचे से पार्टनरशिप लगी, थोड़ी सी पार्टनरशिप लगी लिटन दास की और शाकिब अल हसन की, तो वहां पे स्पिनर आ गया, jadeja ने उनको विकेट निकाल दी। तो ये और एक रन के बी-, बीच में दो विकेट, दोनों विकेट गिर गई, तो वो कहां संभलना था बांग्लादेश ने? ऑफकोर्स नहीं संभलना था। ये वो बांग्लादेश थी जिनको उम्मीद थी कि हम पाकिस्तान को 2-0 से मार के आए हैं और यहाँ पर इंडिया को हम इंडिया को भी हराएंगे। एटलीस्ट उनके माइंड में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो 2 बोल दिया, बट माइंड में है कि हम एक तो हराएं ना उनको। बट मुझे था कि अब इंडिया के साथ फंस के भी खेल लेना। आपको याद है मैंने पहले भी एक व्लॉग में कहा था कि अगर ये मैच 5 दिन तक कर लेना बांग्लादेश, इनकी बहुत बड़ी जीत है कि 5 दिन तक।
तो हेलो भाई साहब, ये तो खत्म, शुरू होते ही खत्म हो गया। ये क्या हो रहा है भाई साहब?
पाकिस्तान ने लगता है ज्यादा एक्साइटेड कर दिया था बांग्लादेशी प्लेयर्स को, बांग्लादेशी मीडिया को, बांग्लादेशी क्रिकेट को। यहाँ तो कोई मुकाबला ही नहीं दिख रहा। मतलब यहाँ तो सवाल ये है, लेकिन सबसे पहले बात करो बुमराह की, ये कौन सी आखिरी राउंड की बला है भाई, क्या करता है ये, समझ ही नहीं आ रही। इस विकेट के अंदर लोगों को लग रहा होगा 111 पे 8 विकेट देख के कि विकेट के अंदर तो कोई बम बम लग गए, कोई अजूबा हो गया विकेट के अंदर, या फिर वो बोलेंगे जयशाह। अब यार इस तरह की परफॉर्मेंस आती है तो लोगों को मजबूर होना पड़ता है ना, वो भी कहते हैं यार जयशाह के पास कौन सा रिमोट है, इंडिया बैटिंग कर रहा है, तुमकी विकेटें गिर रही हैं, तो वहां से नीचे से कैसी पार्टनरशिप लग रही है कि लोगों को समझ नहीं आ रहा कि विकेट तब्दील हो गई। यहाँ पर जब इंडिया निकल के बॉलिंग करने आ रहा है तो पहले पच्चीस एक पे तीन विकेटें गिर रही हैं, उसके बाद थोड़ी सी पार्टनरशिप लग रही है, फिर विकेटें गिर रही हैं, तो लोग बोल रहे हैं यार ये क्या हो रहा है, मतलब इनके पेसर को देख लो वो नहीं खड़ा होने दे रहे, इनके स्पिनर्स को देख लो वो नहीं खड़ा होने दे रहे। इट्स अ टेस्टामेंट, ये एक इलस्ट्रेशन है एक बेहतरीन टेस्ट टीम की।
दोस्तों, भारत और बांग्लादेश टेस्ट सीरीज शुरू होने से पहले जिस तरह बांग्लादेश बयानबाजी कर रहे थे कि हम लोग जीतने के लिए खेलेंगे, हमारा गेंदबाजी और बैटिंग दोनों अच्छी है, हम भारत को मुश्किल में डालेंगे। लेकिन दोस्तों, आज भारत ने बांग्लादेश की औकात दिखाई है और ये बताया है कि तुम लोग पाकिस्तान से टेस्ट मैच जीत के भारत को टक्कर दे नहीं सकते। और बुमराह, आकाशदीप, सिराज ने असली टेस्ट का मजा चखाया है और पूरी की पूरी बांग्लादेशी टीम को एक सौ उनचास पे सिमट के रख दिया है।